आने वाली अट्ठाईस सितंबर को थाईलैंड की धरती पर विशाल तिरंगा यात्रा निकाली जाएगी। International Human Rights and Crime Control Council I H R C C C ने आज दिल्ली के हिमाचल भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा इस आयोजन की जानकारी दी।
संस्था की ओर से I H R C C C के chief doctor V P Singh, Rohit Jain ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाग लिया और आगामी थाईलैंड कार्यक्रम के बारे में विस्तार से बताया। डॉक्टर वी पी सिंह ने कहा कि इस बार अद्भुत भारत, संपन्न भारत, आत्मनिर्भर भारत का यह पहला इंटरनेशनल कार्यक्रम है, जिसमें थाईलैंड के पटाया में पच्चीस किलोमीटर लंबी तिरंगा यात्रा निकाली जाएगी, जिसके लिए I H R C C C की टीम दिन रात मेहनत कर रही है। देश के साथ साथ विदेशों में भी लोगों से संपर्क किया जा रहा है। हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस आयोजन से जुड़े और इसको सफल बनाएं। इस आयोजन में थाईलैंड में रहने वाले लोग भी भाग ले रहे हैं। साथ ही इस तिरंगा यात्रा में थाईलैंड के कई बड़े सरकारी अधिकारी व राजनेता शामिल होने जा रहे हैं। डॉक्टर वी पी सिंह ने कहा कि हमने इस यात्रा के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर को भी निमंत्रण पत्र भेजा है। वो भी हम लोगों का हौसला बढ़ाए और हमारे इस कार्यक्रम का हिस्सा बने।
तिरंगा यात्रा थाईलैंड में हम लोग निकालने जा रहे हैं।
हम्म
थाईलैंड का एक शहर है पटाया।
हम्म
पटाया में अट्ठाईस सितंबर को हमने तिरंगा यात्रा रखा है और साथ साथ एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस रखा है, उसका नाम है अद्भुत भारत, संपन्न भारत, आत्मनिर्भर भारत अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन।
जी। क्या मकसद है इसका सर?
भारत को जोड़ना और पूरे विश्व के साथ, क्योंकि हमारी जो सांस्कृतिक जो विरासत है ना, जो पहचान हमारी है पूरे विश्व में, वो कहीं नहीं है। तो पूरे विश्व में जो है भारतीय एकता, अखंडता, देश प्रेम की भावना के साथ मैं जाना चाहता हूँ। भारत विश्व का कोई भी संगठन नहीं जहाँ दो चार भारतीय काम न करते हों, तो सबके साथ अपने सांस्कृतिक महोत्सव को मनाना चाहता हूँ और राष्ट्रीय एकता और देश प्रेम के लिए काम करना चाहता हूँ।
थाईलैंड में ही आपने क्यों इसके बारे में सोचा?
थोड़ा नीचे कर लो माइक।
अभी मैंने पांच प्रोग्राम किए भारत में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करने का इरादा था, तो चूंकि हमने पहला प्रोग्राम थाईलैंड इसलिए रखा कि वहाँ वीजा ऑन अराइवल है, पर्यटक स्थल है, लोग घूमने के लिए भी जाते हैं, तो बड़ी आसानी से लोग पहुँच जाएंगे और किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, इसलिए हमने थाईलैंड को चुना।
गुप्ता जी नीचे कर लो माइक थोड़ा।
तो वहाँ से क्या सपोर्ट मिल रही है?
कितनी संख्या देखने को मिलेगी इस यात्रा में?
अब ये तो पूरे हम सब लोगों से गुजारिश कर रहे हैं, आह्वान कर रहे हैं कि मैक्सिमम लोग पहुँचें, क्योंकि विदेश की धरती पर हम अपनी गर्जना को दिखाना चाहते हैं कि हमारी एकता कितनी बड़ी है, हम अपने राष्ट्र के प्रति कितने सजग हैं। तो आशा है कि बहुत सारे लोग आएंगे,
विदेश की सरकार या विदेश की जो कानून व्यवस्था है उसकी कितनी आपको समर्थन मिल रहा है?
उसका पूरा समर्थन है। हमने कहा कि भारतीय संस्कृति और थाई संस्कृति का आदान प्रदान होगा, एक दूसरे को लोग जानेंगे बहुत अच्छे ढंग से, और जो नई पीढ़ी है, चाहे भारत के लोग हों जो जाकर के दूसरे देशों में बस गए, उनके बच्चे हों, तो उनके लिए सांस्कृतिक महोत्सव बड़ा ही सुखद होगा, बड़ा ही अनुभवकारी होगा। और विदेशी लोग भी इसमें शामिल हो रहे हैं और थाई सरकार का बहुत योगदान है। मैं वहाँ जा कर के मिला तो लोकल जो प्रशासन है उसने सहयोग करने का वादा किया है मुझसे।
ये कितने दिन का कार्यक्रम रहेगा?
सर ये कार्यक्रम एक दिवसीय है, बाकी उसके बाद लोग घूमेंगे टहलेंगे।
अट्ठाईस सितंबर से।
अट्ठाईस सितंबर को वहाँ।
ठीक
तैयारी हमारी पूरी है क्योंकि आ, हम लोग पिछले एक महीने से पूरी तैयारी पे लगे हुए हैं और हमारा ये जो प्रोग्राम है, अभी पीछे ही हम अपना अमृतसर का प्रोग्राम ख़त्म करके आए हैं और यही उसी दिन के साथ हमारी ये सोच थी कि अब हमें इंटरनेशनल भी अपने आप को वहाँ पर भी एक अपना तिरंगा यात्रा निकालनी है। मेन हमारा जो मोटिव है वहाँ पे लोगों को जोड़ना, वहाँ के जो हमारा कल्चर है, इंडो थाई कल्चर है, उसको हम आगे मोटिवेट करना चाहते हैं और एक तिरंगा यात्रा वहाँ पर निकालेंगे जो कि पच्चीस किलोमीटर्स की हमारी कोशिश है जो निकले। देखिए, मैं खुद एक महिला हूँ और मैं ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं से अपील करूँगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़कर इस इंडो थाई यात्रा में अपना हिस्सा लें और आगे जो भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो विमेन फीमेल स्पेशली जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो स्पेशली पार्टिसिपेट करें इस प्रोग्राम में।
अट्ठाईस सितंबर को हम थाईलैंड में एक तिरंगा यात्रा निकालेंगे। हमारा उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा युवा वहाँ पर पहुँचे, क्योंकि देश को मजबूत बनाने में अगर किसी का हाथ है तो एक आज के जो जनरेशन, युवा जनरेशन है, उनका हाथ है। तिरंगा यात्रा का उद्देश्य ये है कि हम जो तिरंगा यात्रा निकालेंगे तो वहाँ पर हमारे देश का मतलब नाम जो होता है, हमारे देश का नाम होगा वहाँ पर भी। थाईलैंड में हम अगर तिरंगा यात्रा निकालेंगे तो जो युवा वगैरह भी वहाँ पर पहुँचेंगे, आएंगे, सब आएंगे, तो उनके मन में भी थोड़ा रहेगा कि हम फॉरेन में आकर हमने कुछ हमारे देश के लिए किया है। ये मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा गर्व की बात है कि आज एक युवा चौबीस साल की उम्र, युवा उम्र में मुझे एक राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। मेरे मेरे लिए बहुत गर्व की बात है, मेरे शहर वालों के लिए बहुत गर्व की बात है। और इसी हम तेज़ी के साथ, रफ्तार के साथ आगे हम काम करेंगे इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के साथ मिलकर।
ठीक ठीक।
INBCN news के लिए नई दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।